क्या आपका टेरा है? आप परेशान रहते हैं? आपको शर्म आती है? आपको इसका इलाज नहीं मिल रहा है? आप सालों से परेशान हैं, आपको अभी तक कोई इलाज नहीं मिला। आपने कई डॉक्टरों को भी दिखाया है लेकिन कोई फायदा नहीं मिला। दोस्तों, मैं आपकी मदद जरूर करूंगी, बस आपको मेरी बातों को ध्यान से सुनना है और समझना है। इस प्रॉब्लम को मैं सही करने की तीन उपाय बताऊंगी दोस्तों। अगर आप वो करेंगे तो बिल्कुल सही हो जाएगा, जैसा आप चाहते हैं एकदम उसी तरह का शेप आ जाएगा बस कुछ दिनों में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। हेलो दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी DrSarhana। दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं इस वीडियो में कि आपका ये कर्व हो गया है, आपका ये सीधा नहीं रहता है, हमेशा टेढ़ा रहता है। आइए बताते हैं आपको, कुछ कारण बताएंगे जिसे आपको पता चलेगा कि आपके साथ आखिर हो क्या रहा है। पूरा वीडियो को देखते रहिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है हर किसी के लिए दोस्तों, हर कोई परेशान है इसके लिए दोस्तों। बात करते हैं नंबर वन, अगर आपका कर्व रहती है, मान लीजिए आपका नॉर्मली कर्व रहता है लेकिन आप टेंशन में आ जाते, परेशान हो जाते कि मेरा ये कर्व क्यों है। नॉर्मली ये हमेशा हर किसी का सीधा नहीं रहता है, सीधा जिनका रहता है बहुत कम रहता है, बहुत कम लोगों का दोस्तों, लेकिन किसी किसी का थोड़ा सा कर्व रहती है। इसके पीछे का रीजन भी मैं आपको बताऊंगी दोस्तों। दोस्तों सबसे पहला ये होती है जिनका कर्व होती है, मान लीजिए थोड़ा सा कर्व है, थोड़ा सा इधर उधर है, तो उनके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन इसके पीछे जो रीजन होता है, ज्यादातर लोगों का यही प्रॉब्लम होती है कि वो ज्यादातर हैंड प्रैक्टिस करते हैं और हैंड प्रैक्टिस कर करके उसको कर्व बना देते हैं दोस्तों। पहले सीधा था, अब सीधा नहीं है, कर्व हो गया है। इसके पीछे यही रीजन है। सबसे नंबर वन जो रीजन है यही होता है कि लोग बहुत ज्यादा कम एज में बहुत ज्यादा करते हैं हैंड प्रैक्टिस, जिसके कारण ये प्रॉब्लम होती है। दूसरा प्रॉब्लम ये नॉर्मल भी होता है कि ये नॉर्मली आपका है, आपको कोई दर्द नहीं हो रहा है। तीसरा ये होता है अगर आपको दर्द होता है दोस्तों तो ये बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, तभी आपको सोचना पड़ता है कि हाँ मुझे ये प्रॉब्लम है, मुझे डॉक्टर के पास जानी चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम आखिर है क्या, इसके ऊपर बात करेंगे दोस्तों। इसके लिए हम सबसे पहले जानेंगे पायरोनी डिजीज के बारे में। व्हाट इज पायरोनी डिजीज दोस्तों? पायरोनी डिजीज एक ऐसा डिजीज है जो हमारा इसको टेढ़ा कर देता है, हमारा इसमें गार्ड बन जाता है, इसके बाद वो टेढ़ा हो जाता है। और इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम कहाँ पे आती है आपको पता है? जब आप वो काम करने जाते हैं तब आपको पता चलता है कि दर्द हो रहा है, आपको आपको दर्द महसूस होता है, आप उस चीज को वहां तक लेके नहीं जा पाते हैं, इससे पहले ही आपका काम तमाम हो जाती है, क्योंकि आपको पायरनी डिजीज हुआ है। अगर आपको पायरनी डिजीज हुआ है तो उसका भी मैं सोल्यूशन बताऊंगी, लेकिन इससे पहले दो नेचुरल तरीका मैं आपको बताना चाहती हूँ जिससे आपको फायदा मिले, नुकसान कभी नहीं होगा आपको। सबसे पहली प्रॉब्लम ये है कि आप नंबर वन जो टिप है मैं आपको यही बताऊंगी कि हैंड प्रैक्टिस ज्यादा फोर्सफुली ना किया करें, इससे प्रॉब्लम होती है, मैंने वीडियो में शुरुआत में ही बोला है। दूसरी बात यह है कि ऑयल से आपको उसकी मसाज करनी है। ऑयल से करने से क्या होता है, धीरे धीरे वो अपना आकार में आ जाता है। मान लीजिए उसका आकार थोड़ा गड़बड़ है, इधर उधर हो गया है, थोड़ा कर्व हुआ है, लेकिन वो नेचुरली नॉर्मली वो अपने आकार में आ जाता है। आप सही से अगर उसका इस्तेमाल करते हैं तो वो आकार में आ जाती है। तीसरा प्रॉब्लम जो होती है, जो जैसे कि मैंने बताया है आपको पायरनी डिजीज के बारे में, ये काफी प्रॉब्लमेटिक डिजीज है दोस्तों। ये एक छोटा सा गार्ड तो बांध देता है उस जगह पे, लेकिन प्रॉब्लम बहुत बड़ी हो जाती है। लोग बहुत टेंशन में रहते हैं क्योंकि उसमें दर्द होता रहता है, कंटिन्यूअसली दर्द होना, और किसी को अगर कंटिन्यूअसली दर्द हो रहा है, वो बंदा उसको कर नहीं पा रहा है, उस काम को नहीं कर पा रहा है, तो क्या होगा, प्रॉब्लमेटिक तो होगा ही ना। इसके लिए क्या करते हैं डॉक्टर, सबसे पहले जांच करते हैं, देन इसके बाद आ, देखते हैं कि क्या करना चाहिए। सर्जरी करवा सकते हैं तो सर्जरी करवाते हैं, अगर मेडिसिन से ठीक हो जाता है तो मेडिसिन देते हैं। लेकिन मैंने जहां तक देखा है लोगों का इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन यही है, उस गार्ड को तोड़ देते हैं, मतलब काटते हैं, कट करते हैं उस गार्ड को, कट करके उस चीज को सीधा करते हैं उस लेयर से। तो उसके लिए आपका सोल्यूशन यही है सर्जरी। सर्जरी ही आपका सोल्यूशन एक है दोस्तों, उसके अलावा इस बीमारी का सोल्यूशन दूसरा नहीं है, क्योंकि यही परमानेंट सोल्यूशन है दोस्तों। और दो बातें जो मैंने बताया है उस बात को आप अच्छे से समझ लीजिए, तभी आपका ये कर्व नहीं रहेगा, सीधा रहेगा, जैसा आप चाहते हैं, जैसा आप आकार चाहते हैं वो भी आ जाएगी, ब्लड सर्कुलेशन भी तेजी से बढ़ेगा। टेंशन वाली कोई बात नहीं है मेरे दोस्तों। और भी कोई सवाल अगर है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा मुझे। फिर मिलते हैं अगले एक न्यू वीडियो के साथ। आज का वीडियो यही था। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।